मैं थका हुआ हूँ, मैं टेंशन में हूँ। दोस्तों, यदि आपको भी आपके घर से कुछ इस तरह की आवाज़ें सुनाई दे रही हैं तो आज की मेरी इस वीडियो को बहुत ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि ये जो टायर्डनेस है, ये जो टेंशन है, इसे सिंपल मानने की भूल मत कीजिएगा। ये बीज है भविष्य में आने वाली अनेकों घातक बीमारियों का। इससे पहले कि मैं आपको बताऊं कि इस टायर्डनेस को, इस टेंशन को कैसे दूर भगाया जाए, पहले मैं आपको बताऊंगा कि आखिर ये टायर्डनेस, ये टेंशन आ कहां से रही है। दोस्तों, हमारी स्ट्रेसफुल लाइफ, और जिसमें ये स्ट्रेस बेमतलब का है, शायद लाइफ को लेके हमारा विजन ठीक ना होने की वजह से हम ज़बरदस्ती इसको कैरी कर रहे हैं। नंबर दो, फिजिकली इनएक्टिव हम रहते हैं, हम आज फिजिकल एक्टिविटीज नहीं कर रहे हैं। तीसरा, हमारा खान पान गड़बड़ हो गया है, इनकम्प्लीट है। हम सब जानते हैं कि आज हम शारीरिक परिश्रम से अधिक मानसिक परिश्रम कर रहे हैं, लेकिन फिर भी हमने खाने में कुछ भी ऐसा नहीं जोड़ा जो सीधे जाके नर्वस सिस्टम को नरिश करे। एंड इन सबसे ऊपर एक बहुत इंपॉर्टेंट कारण एंड अनफॉर्चुनेटली अनअवॉइडेबल कारण है हमारा इलेक्ट्रॉनिक गैजेट से घिरे रहना। आज हम में से हर व्यक्ति मोबाइल, लैपटॉप और अनेकों इलेक्ट्रॉनिक गैजेट से घिरा पड़ा रहता है और साइंस बार बार प्रूव कर चुकी है कि इन इलेक्ट्रॉनिक गैजेट से निकलने वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन ना केवल हमारे शरीर के लिए बल्कि नर्वस सिस्टम के लिए, अंदर के ऑर्गन्स के लिए बहुत नुकसानदायक है। लेकिन आज इन इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स को अवॉइड करना मुझे लगता है कि अव्यवहारिक ही नहीं, इम्पॉसिबल बन चुका है। लेकिन दोस्तों, हमें इनके नेगेटिव इंपैक्ट से बचने के लिए कुछ ना कुछ कंपनसेटरी मैकेनिज्म तो ऑपरेट करना ही होगा। अब मैं आपको बताता हूं चार वो फार्मूले जो मैंने महीनों से अपने पेशेंट्स पे आजमाए और बहुत पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिले। दोस्तों, उनमें पहला फार्मूला है कि आप अपने दिन की शुरुआत छह दाना मुनक्का और दो अखरोट के साथ करें। लेने का तरीका बड़ा सिंपल, आप मुनक्का को बीज निकाल करके और अखरोट को छिल करके लगभग आधे गिलास पानी में रात में भिगो देंगे। सुबह इनको अलग करेंगे और इस मीठे पानी में आधा चम्मच सौंफ डाल करके इसको अच्छे से उबालेंगे, छान करके ये तैयार होगी आपकी हर्बल टी। इसको आप लीजिए, मुनक्का और अखरोट को चबा चबा के खाइए। दोस्तों, इस तरह से लिया गया मुनक्का आपके शरीर को बलवान बनाएगा और ये अखरोट आपके दिमाग को ताजगी देंगे, आपके नर्वस सिस्टम को नरिश करेंगे। नंबर दो, आज हम में से हर व्यक्ति की मजबूरी है, मैं कहता हूं कि नेसेसिटी है कि आप सुबह एक घंटा घर से बाहर जरूर निकलें।
बाहर निकल करके वॉक करें, रनिंग करें, योगासन करें। ऐसा करने से आपका शरीर अच्छा बनेगा। और नंबर दो, आप प्राणायाम करें, मेडिटेशन करें, सो that आपका माइंड रिलैक्स हो सके। फिर आपका ये एक घंटा साइकोसोमेटिक एक्टिविटी कहलाएगा। नंबर तीन, दिन में हम भोजन करते हैं, सब करते हैं, लेकिन कोशिश कीजिए दोस्तों कि घर का बना साफ सुथरा ताज़ा गर्म सुपाच्य भोजन किया कीजिए और इस भोजन के साथ Ayurveda को माध्यम बना करके कुछ हर्ब्स को जोड़िए। देखिए, मैं आपके शरीर में केमिकल्स को नहीं डालना चाह रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि Ayurveda में ऐसी हर्ब्स हैं जिनमें इतने अच्छे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं जो ना केवल आपके शरीर को अच्छा रखते हैं, बल्कि आज के परिवेश में जो हम दिमागी रूप से इन्वॉल्व हैं, आपके दिमाग को, आपके नर्वस सिस्टम को भी नरिश करेंगे। जैसे अश्वगंधा, ब्राह्मी, शतावरी, शिलाजीत, वृद्धदारू, ये सब वो इंग्रेडिएंट्स हैं जो आप किसी भी चिकित्सक की सलाह से आप कोई भी कॉम्बिनेशन Ayurveda का ले सकते हैं। एक आपको मदद करने के नाम पे मैं अपने पेशेंट्स को लुपिन कंपनी का Be One कैप्सूल देता हूं और सुबह शाम आप अपने खुराक में इसको शामिल कर लीजिए, ये मान करके कि आप शरीर और मन को पोषित करने वाला एक हर्बल इंग्रेडिएंट ले रहे हैं, एक हर्बल खाना साथ में ले रहे हैं। एंड नंबर चार पे आता है कि आप अपने दिन का अंत भी साइकोसोमेटिक नरिशमेंट से करें। उससे मतलब कि जब आप सोने के लिए जाएं तो सोने से पहले आपको दो मिनट से पांच मिनट के लिए प्रेयर करनी है। ये प्रेयर आपके दिन भर के एक्टिविटीज को बंद कर देगी, आप बहुत पीसफुली सो पाएंगे, आपको अच्छी नींद आएगी। And at the same time आपने थोड़ा सा सरसों का तेल अपनी हथेली पे लेना है और उसके बाद उस तेल को थोड़ा सा तीस सेकंड के लिए आप सिर पे रब करेंगे, टॉप पे, चाहे महिला हो चाहे पुरुष हो, इतना तेल कि सुबह आपको नेसेसरली हेयर वॉश ना करने पड़े। नंबर दो, उसी तेल को उंगली में लगा करके आप दोनों नोस्ट्रिल्स में लगाएंगे, अपनी नाक में लगाएंगे, वापस से हाथ पे रगड़ करके उस तेल को पैर के तलवों पे रगड़ेंगे। ये तेल का इस तरह से रगड़ा जाना ना केवल आपके शरीर में वात दोष को कंट्रोल में करेगा, बल्कि सीधे-सीधे आपके नर्वस सिस्टम को नरिश करता है। दोस्तों, ये चारों फार्मूले साइंटिफिक हैं, आजमाए हुए हैं, आप प्लीज़ इनका फ़ायदा उठाइए, अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए। मेरे इन चार फार्मूलों को हल्के में लेने की भूल मत कीजिएगा।